चली आज बनी हुई मैथी भाजी की बहुत ही टेस्टी सी पूरियां बनाते हैं और बहुत सांदा लगती हैं खाने में एक तो बड़िया खस्ता टाइप से बन जाती हैं हलकी सी सौफनेस रहती हैं टमाटर की चटनी से ना बस चार चान लग जाते हैं पूरियों में तो यहा दानुसार नमक डालके आपको बड़िया टाइट सा आटा गूत लेना है मतलब जैसे की पूरियों का गूतते हो उस तरीके से और आलू डले हैं तो बहुत-बहुत-बहुत स्वाधियां बनती हैं क्या हुआ था कि मैथी की भाजी में आलू थोड़ा सा ज्यादा हो गया थ और उसमें बनाएंगे मेरी फेवरेट टमाटर की चटनी इसमें एक टमाटर लिया अभी ठंडिया स्टार्ट होगी तो बहुत-बड़िया टमाटर आ रहे हैं लहसुन डाला पांच छे कलिया दो हरी मिर्च थोड़ा साहरादनिया स्वाधानुसार नमक जीरा और हींग ले और उसको आपको पतला मोटा जैसा भी आपको पसंद हो हलका सा ओयल लगा के बेल लेना है और अगर जरूरत पड़े तो आप मोईल लगा सकते हो स्टार्टिंग में जब आटा माड़ो वैसे जरूरत नहीं पड़ेगी बहुत-बड़िया पूरी बनके तयार होती है मतलब आपकी फेवरेट होने वाली है मैं थी की पूरिया तो मुझे वैसे भी बहुत ज्यादा पसंद है यह देखे इस तरीके से हम पतला भी बेलेंगे तो भी चल जाएगा बड़िया पूरी बनके तयार हो जाएगी और मीडियम टू हाई फ्लेम करके आपको बड़िया सी पू पूरी और साथ में मूली मूली हो या फिर कोई भी सैलडो वैसे मूली अच्छी लगती है ठंडियों में बहुत बड़िया सब्सक्राइब कर दीजेगा बाकी थैंक्यू सो मच इतना सपोर्ट करने के लिए आप सभी का थैंक्यू थैंक्यू सो मच